दिखने में तो पढ़े लिखे लगते हो फिर जेल में क्यों हो बहुत बड़ी राम कानी है बाई बताऊंगा तो टाइम बरबाद होगा अब यहाँ हम कौन सा बड़ा काम कर सकते हैं सर जो टाइम वेस्ट होगा टाइम पास के लिए ही बता दो सर वैसे तो सारे बच्चे अपना दिल खेल कुद में लगाया करते हैं पर मेरे बेटे ने मेरी बातों को दिल से लगा लिया तो ऐसी खुंसी बात उससे कह दी सर मेरे बेटा क्या हो गया आजा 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 मेरे पांस आजा अभी अगर इस्माइल कर दूना तो दस लड़किया गायल हो जाते हैं बहुत बद्बू आ रही है तेरे मुझ से अब सबको जोक सुनाना बंद कीजिए और बच्चे को संभालिए पापा की पास चुपो जा रोते जोगए तो भी इत्ता रही है है तो आजो अ फिकेख भी और यह तो यह तो हसने लग गया मेरा बेटा यह मैं आसा समझ रहा है जब भी यह रोई ना तो मेरे पास लेकर आजा अजी सुनिये देखिए कुछ कहानी रहा है रहा है लाओ मुझे देदो मुझे देदो मेरे पास आओ अब देखो तो टीवी देखो टीवी देखो तीवी देखो देखो आट चल रही है सोनिया जी इसने फिर से रहना शुरू कर दिया कहा है ना इसके चिंता तुम मुझे पर छोड़ दो अब यह आटो वार अंकल है इनको मारो तो अब आपने बच्चे को समाल लो नहीं तो तुम्हारे लिए ही मुश्किल खड़ी करेगा वह रास्ता भटक गया है सर नजर रखनी चाहिए थी कितना पढ़े लिखे हो भाई तेंद पेलूं सर डिग्री तो है नहीं तेरे पास और मुझे सला दे रहा है हमार के भी देख लिया उसे बंटी को क्यों मारा तुने मुग क्यों बना रहा है अब कोई फ़ाइदा नहीं चलल हाथ मिकाल में मुझे मुझे में मज़ा मार खाने में वी मज़ा यह क्या बात हुँ सेर यह बच्पन में ऐसा है तूब बड़ा होके क्या करेगा झाल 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 करूँ आए समझना क्या मैं करूँ जर दीवर से अपना मैं फुड़ूँ नेरे खुदा पता तुभी क्या करूँ सरा देखो याना दुनिया का जगडा देखो लोगों के पंगे हो ये बेपरवा पन ऐसा सियाना कोई भी बत्ये ना जो लपड़ा करते उसको न तू ठोड़ना विस तूप कर दोड़ना कर दोड़ना कराँ मैं講τι लृप कर दोड़ना कर दोड़ना Yeah, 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 yeah Okay जोड़े ना जब ये मामला चारों तरफ होने लागी हमला पंजे निकल जाने बबुआ खुशियानी गई है यारा सर देखो यारा दुनिया चांगरा देखो लोगों के पंगे होके तो परवा पंजा तुसे आना कोई गिपजे ना जो लपना करते उसको न तुझोड़ना कर चलबा कर चलबा कर चलबा कर चलबा कर चलबा उसके बाद क्या हुए सेर उधर देखो तुम लोग स्टूडेंट्स हो या गुंडे हो जो बीज सडक पर जगड़ा कर रहे हो आज के बाद अगर किसी भी जगड़े में तुम लोग नजर आये ना तो पीडी एक्ट के तहत अंदर कर दूँगा समझ में आया इन दोनों ग्रूप के लड़कों के नंबर और अड्रेस सेपरेट नोट करके इन लोगों को छोड़ो चलो जाओ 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 चलो सब लोग यहां के साइन करो जा हुआ सर कौन से बैच से हो मेरा कोई बैच नहीं है सर फिर रोड पर ऐसे जगड़ा हो रहा था तो मैंने सोचा कि पार्टिसिपेट करने के लिए वहां कोई कबड़ी का खेल चल रहा था कौन से पढ़ाई कर रहा हूँ तुम्हारी पढ़ाई लिखाई के लिए तुम्हारे गारजियन लाखों खर्च कर रहे हैं और तुम लापरवाह होकर जगड़े के मजे ले रहे हो जिस उमर में पढ़ाई लिखाई करनी चाहिए उसे वेस्ट कर रहे हो अगर ये बात तुम्हारे गारजियन को पता चले तुन्हें कितनी तकलीफ होगी उनको पता है सर मारने के लिए उन्होंने तो मुझे बच्पन से एंकरीच किया है इसी वक्त अपने पापा को फोन करके पुलिस टेशन आने के लिए को इसकी तो आदत हो गई है सर इसे अंदर डल दीजे अकल आ जाएगी पापा सुनो कॉंस्टेबल सर इस लड़के को छोड़ दो और इसके बाप को शाम तक अंदर रखो बेटे की गलती की सजा बाप को मिल यह किस कानून में लिखा है सब कुछ बता दिया क्यों सर बस एक बार बिल्कुल भी नहीं लाइफ में जब कभी भी यह जगड़ा करेगा मैं हर बार तुम्हें ही अरेस्ट करूंगा तो यह है मामला सर आपका टाइम खराब था इसलिए आप इंस्पेक्टर की नजर में आ गए वो तो पहले से ही हीला हुआ है अगर हो सके तो अपना मुहला बदल लो अगर मेरी बात मानों तो आपको यह शहर ही बदल देना चाहिए अगर आप यह सोच रहें के टेंथ फिल की सलाग क्यों मानूं तो सेम प्लेस रेगुलर मिलेंगे फिर आगे की कहानी भी सुन लूंगा क्या हुआ कोई बुरा सपना देखा क्या हाँ जी मेरे बेटे के दुश्मन उने आपको जौन से मार दिया है ऐसा सपना देखा मुझे भी इसी बात का डर था कि एक नहीं दिन वो लोग मुझे ज़रूर मारेंगे पर यह तो बताओ मुझे उन्होंने मारा क्यों सिर्फ सप क्या हुआ है बच्पन में मैं पिता जी से छिपकर सिगरेट पीता था एक दिन पिता जी को पता चल गए तो उन्होंने मुझे मारा नहीं बलकि पूछा कि क्या तुम्हें सिगरेट पीना पसंद है अगले दिन मेरे रूम में सिगरेट ही सिगरेट थे और मेरे पिता ने मुझे रूम में बंद कर दिया यह कहकर कि जितने चिगरेट मैंने तुम्हारे रूम में रखें सारे के सारे तुम्हें पीने और कमरा बंद कर दिया ये सए पिर सिगरेट के दुए से मुझे एकदम नफरत सी हो गई उस वक्त के बाद आज तक मैंने कभी भी सिगरेट को हाथ तक नहीं लगाया तो अब मैं समझाता हूँ कि हम लोग क्या करें हम अपने बेटे को गुंदू के पास में भेज़ देंगी और उनके पीच में रहकर वो लड़ाई जगर भूल जाए है क्या हम लोग उसके साथ है तो इतना उचल रहा है वो हम नहीं रहेंगे तो पता नहीं क्या करेगा पाग तिरुपुरम आंधरा और तमिल लाडो के बॉर्डर पर है जब आंधरा और तमिल लाडो अलग हुआ तो तिरुपुरम के बीच में से वो रास्ता निकला गाओं के एक तरफ तमिल लोग रहते हैं और दूसरी तरफ तेलकुल लोग रहते हैं इस गाओं के लोग उस गाओ के लोग इस गाव में नहीं आ सकते एक दूसरे को मारते काटते अतनी जिंदगी गुजार रहे हैं इस गाव के बीच लकीर इसलिए खीची गई ताकि तुम लोग एक दूसरे की जान ना लो लेकिन तुम तो एक दूसरे को मारने पर तयार और केशब तुमने उसका पांग क्यों काटा और क्या करते हैं सर पंजी हर बात पे जगणा करने के लिए तयार रहते हैं लकीर तुम कभी भी सीधी नहीं होती ऐसी गलती इनसे दुबारा ना हो इसलिए टांग काटकर कॉल कर दिया हमने पहले हमारे आद्मों कुक्सा कर अपने अरियों बुलाया और अब तुम लोग बात सब लट रहे हो दोखे बास कहीं के है मुत्तू पंचायत में किस तरह बात करनी पता नहीं क्या जायदा जागीर होने से को इंसान बढ़ाने होता गांव अच्छा होना चाहिए दिल अच्छा होना चाहिए एक टांग चली गई तो तुम ऐसी हरकते करोगे कितने लोगों की जाने चली गई उसका क्या तुम दोनों को मैं आखरी चेतावनी दे रहा हूँ इसे चेतावनी समझो या फिर कुछ और आज के बाद कोई भी शक्स इस तरफ से उस तरफ और उस तरफ से इस तरफ आया तो बिलकुल अच्छा नहीं होगा यह आखरी चेतावनी है इसके बाद पंचाद कारवाई कर सकती है वे उसके घरवालों को दे दो जी सर्पन जी कुट्टे के पास दुम होती है पर दिमाग नहीं होता चल रहे यह क्या भाई हमारे आदमी की टांग काटके हमारी बेज़ती कर दी और हम लोग खड़े खड़े तमाशा देखते रहे टांग के बदले हमें भी टांग काटनी पड़ेगी टांग के बदले में टांग काटने का समाना गया अब टांग के बदले में सीधा सर इतना सब कुछ होने के बाद हमारे साथ कौन आएगा अब कोई न कोई तो इस दुनिया में होगा ही जो मेरा ये काम करेबा तिरोपुरम वहाँ पर एक इंजिनिरिंग कॉलेज है वहाँ पर दोनों लोग पढ़ सकते हैं बस कॉलेज के अंदर नियम ये है कि जगड़ा नहीं होना चाहिए इसलिए जमीदार ने वहाँ पर एक नियम बनाया हुआ है वहाँ पर वह अंदर भी रहेगा और जैसा तुम चाहते हो सेफ भी रहेगा पर उसको तमिल नहीं आती ना तमिल तिल्गु छोड़िये सब हिंदी में बात करते हैं ये मैंने आपके लिए पाक किया है लगता है सब कुछ फिक्स हो गया है अब उसे कैसे भी कन्वेंस कर लीजी आप मेरी कंपनी वालोंने मेरा ट्रांसफर तिरूपरम कर दिया बेटा और अभी पोस्टिंग के लिए सिर्फ दो महीने है और तुम्हारा सेमिस्टर भी शुरू हो जाएगा इसलिए मैंने तेरा एड्मिशन वही इंजिनिरिंग कॉलेज में करवा दिया है तु जाकर वहाँ पर सेटल हो जा हम लग वहाँ पहुँच जाएंगे बेटा पिता जी आपको पता है ये बात कहां कह रहे है इस तरह से मुझे शहर से भगाने की कोशिश कर रहे है ये मुझे पता नहीं था पापा ऐसा कोई अपने बेटे के साथ करता है क्या लगता है आप लग नहीं रहोगे तो मैं जीऊंगा नहीं पापा आपने मुझे समंदर में धिकल दिया ना मैं मचली पकड़के उसको फ्राइब करके खा जाओंगा समझ गए ना मैं कहीं पर भी जी सकता हूं अरे बेटा तुम फिक्र मत करो मैं बात कर रहा हूं नहीं तु ऐसे बात कर रहा है कहीं तरी बस ही ना छूट जाए मुझना चैन जोजाए पुरूपुरा मोत्रों पुरूपुरों हो वा है भई ऐसा लगता है आप मुझे दूसरे डूसरे बा नुच नैंसे हैं we मुझे न denial राज जमें हूब यांद्रा तमिल नाडू का बॉर्डर है इसतरह फांद्रा उधर तमिल-नाडू Jeff तो बाप ने मुझे बॉर्डर पिला के खड़ा कर दिया सर आपको इधर जाना है उधर गया तो वहीं कि रह जाओगे पापा मैं पहुंच गया हूँ काऊ जाते ही तेरी आवाज में कितना फर्क आगया है उतरते ही फोन कर लिया तुने आवाज तो बदलेगी ना पापा पॉलिशन से भरे शहर से निकाल कर अचानक साफ सुत्रे वाता उरण में भेजोगे तो चेंजेस तो होंगे इना इतना कॉमन सेंस नहीं है पैद्राबाद यहां पर आंधरा की बॉर्डर खत्म होती है तीरोपुरम इधर तमिल्लाड की बॉर्डर स्टार्ट हो रही है बेटा तू तो कह रहा था कि समुन्दर पहार कहीं भी भी बेज़ो तुम जीलोगे एक और इडली दो मुझे बेटा नहीं तुसके हिस्से का म मैं बोर हो चुका था यहां पर इडली सामबर बहुत फेमस है वो खा कि आपको फोन करता हूं चल अरे हां एक सेल्फी अब आप स्माइल कर ले लो बेटा सौर उपए में सौर उपए में ले लो सौर उपए में ले लो अरे सौर उपए में कौन खरीदेगा यार कोई पागली खरीदेगा यह क्या है दीच रास्ते में बांध कर रखा है यह देखो यह होटल है ठीक है खाते वे बात कर लेते हैं आजा भाई टू प्लेट सामबर इडली मेरे होटल में कदम रखते ही इतने सारे ग्रहाक आ गये दो प्लेट सामबर इडली ज़रा जल्दी यहां अरे बेवकुफ निम्बु कोई इतनी बड़ी तलवार से काटता है छोटे चाकु से काटते हैं रुख जरा पूरा खराब होगे ना पागल कहींगा है हिंदी समझ में याती गया कितनी बार बोलना पड़ेगा सामबर इडली दे जल्दी तुम सब को मेरे बार में पता नहीं है अभी बताता है तुम लोग आदमी हो कि जानवर हो यार ऐसे कैसे हो सकते हो तुम लोग अरे जगडों में इंट्रेस्ट मैं भी तो रखता हूं लेकिन ऐसे सामबार इडली के लिए जगडा करना अच्छी बात नहीं है यार अच्छा मेरा बैग लिलू मैं अरे जादा कमसे कम आप तो इने समझा ही सकते हैं ना हुछ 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 एकर सतल सुछ ही जगज एकर सुछ जरे इंस लिए 15 वी तुम मारे में। हैं आप एकर स्वेता को तो एकर से जगल हुछ के लिए um कर ठींवें हुछ है é Fascistilly बाए थंडा पानी पीलो ले लो लो पीलो अरे कोई बखरी को गाड़ी से उड़ा दिया एसी पूरी फैमिली पीछे पड़ गई थी मेरे वह क्या है कि दो दिन पहले उसका एक आदमी धर आया था उसकी टांग काट डाली उसी गुस्ते में टांग काट डाली अरे तम लोग पागल हो क्या पागल नहीं दुश्मनी लगुवाले दर नहीं सकते हैं पर भाय तुमको कहा जाना है के चिएनड कोलीं जाना है पहली बार तुरुपूरम में कोई उधर जाने के बाद सही इधर वापस आया है यहां का सारा फैसला पंचायत करती है कोई बीजगड़ा फसाद हो कोई पुलिस वाले के पास नहीं जाता यहाँ तो फिर भाई पुलीस यहां कहां से आएगी अच्छा असल में यह जगड़ा क्या था था तुम पढ़ने के लिए लिए ना तो नज़द के बीना कॉलेज बो कोई पंक्षी भी पर निमार सकता सब कॉलेज के बार एक बार केमपस में कदम रख दिया ना तो सब एक समान उनके रूल के हिसाब से चलना पड़ता है जिसे भी कॉलेज में पड़ाई करनी है उनके होस्टल में सबको मिलके ही रहना पड़ता है इन दोनों ने मार पीट किये एक विक के लिए सस्पेंड करो सर रजनी कान की एक्टिंग का तो जवाब नहीं रजनी कान तमिल से ज्यादा अच्छा काम तेलगू में करते हैं इनकी बातों से लगता है रजनी कान से ये कुछ ज्यादा इंस्पायर है रिखा वन वीक के लिए नहीं इन लोगों को वन मंथ के लिए सस्पेंड करो अगर ऐ हमारे कॉलेश में छकड़ा होता ही नहीं है भाइँ एक बात बताओ तुम कॉलेज में पड़ाय करने कि लिए आए हो यहां के मारपिट करने कि लिए लगता है माने कर नहीं देख रेख में एक बार महीने में के फाइट होथी है और डाओ सीनू ये कौन है वह कॉलेज के केंटिंग उनर है वह कॉलेज के पीछे के गोधा में पैसा लेकिंडर्त तंद गूर्फ इसे तार च्छेर की तरह रहता हैएए को कि अब अब तुम लों के बारी आज महीने का पहला दिन है ना आज फाइट होगी अरे तो फिर वही चलो ना भाई पता था है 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 भाई कॉलेज में ज्यादा दिन तुम टिकने वाले नहीं लगते हो यह लो मेरा कार्ड जरूरत बढ़े तो मुझे याद करना हुआ यह अरे बलकेश अरे इटली खाया उनका सामभत नी खा सकते हम लो उनका कपरा दोना पाराव ने जरूरत पहला पाराव पड़ता है अब लोगों को, तो ये से मार खाएगा तो कैसे चलेगा हाँ, जा मार उनको, मार ओ को, मार ओ को, मार, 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 मार। इस अड़ी कहीं का ये काम इसे नहीं होने वाला है इस महीने भी तेलगु वालों का ही सरू उठा रहेगा एए ये लुंगी रख ले अपने पास अगली बार किसी धनके बंदे को भीजना अरे ये तो पूरा ललो निग्ला क्या चाहिए कोग या कोल्टिंग गेम में पार्टिसेपट करना है पांसो रुपय लगेंगे बैट जाओ सब बैट जाओ एक नया बखरा आया है यह लगता है यह तमिल वाला है जम के तुलाई कर दिखने में तो अच्छा लग रहा है अंदर जा ऐसी पिछ पर पहली बारे भाईया मारूंगा की नहीं पता नहीं हां लेकिन चार मुक्या काकर वह अपर चला जाओंगा आचाओ ए हुथ हुआ हुँ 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 भेओंग 쉽ा ले चुँ हुँ मारो! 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 चालो! मारो! उन्छोर! वो मारेगा तो एंजॉय करूगी या मैं मारो तो एंजॉय करूगी कोई भी मारेगा तो एंजॉय करती है अरे गुरू उदर कोई मार रहा है इसलिए तो इदर आगया मैं अरे उनके लोगों को मार रहा है अबे क्या बख रहा है तो? सारे सवाल यही पूछीगा तो वो चला जाएगा चल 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 मार! मार! अरे गुरू पर वो है कोई? कौन है इसलिए क्या? अपने अपोजीशन वाजे को मार रहा है बतला वाफ नहीं है हाँ यह यह कौन है यह बाल से पाँ बाल से बाल झाल झाल आए लुआ जाएगे वे एए कौन है तू ए मैं तुस्से पूछ रहा हूं कौन है तू न्यू जॉइनिंग है अच्छा यह बात है तो फिर तुम यहां क्यों हो प्रिंस्पल के कभी में होना चाहिए के शहर से आयए हो लोग गाउं से शहर जाते हैं और तुम शहर से यहां पढ़ने आयो मेरा भी यही प्रॉब्लम है सर शेहर में कुछ होता नहीं है सर वहां तो कोई साथ भी नहीं देता है लेकिन यहां पर मैं साथ मिल जुलकर पढ़तो लूँगा बहुत मज़ा आएगा सर पढ़ने में तो पहले तुम होस्टल जॉइन कर लो कि सर जड़ा इस लड़के पर अब्जर्वेशन रखना और इस कामी लग गई हूं सर ब्रो यह यह अपना हॉस्टल यहां पढ़ने वाद ले सभी बड़े बड़े आदमी बन गया ऐसा प्रिंस्पल साब का कहना है लेकिन उनकी बात पर ध्यान मत देना है यह नीचे रहेगा और आप उपर रहोगे और हम से टकराने वाला सीदा उपर जाएगा भाई वो ऑस लड़की के बारे में पता चल गया है वो कॉलेज में नया जॉइन हुआ है गलती से वो बगल में चला गया था मगर होश्यारी से बच कर निकल गया यह बात हमें पता चली है ठीक है तुम लोग जात एखेटी किसक पर refer रखना पड़ेगा गुड़ी इवनिंग सर गुड़ी इवनिंग आई विल स्टड़ी सर गुड़ बॉई क्या ब्रो यह हॉस्टल इतना साइलेंट क्यों है यहां कोई मारता काटता नहीं है रूम और बात्रूम को छोड़ कर हर जगा सीसी कैमरा फेक्स है इसलिए जो भी करते हैं एदर उदर ही करते हैं एक मैना वेट करना पड़ेगा पतानी मेरे बाप ने मुझे कहाँ पसा वह ना काँ पूछ इस प्रो तुम्हारा फैवरिट हीरो काओ रज्नी कान ब्रो रोबॉट 10 बर देखी है मैंने अवे उसका फैवरिट हीरो तो रजनी कान था यह तो अब भी तुछे डवराइका अरे गुरु यह हिंदी बहुत अच्छे से बोल लेता है यह तेलगु है यह तामिल है पूछो ना ब्रो आप तो हिंदी है तो फटाफट बोलते हो बाई मुझे फोर लेंग्वेजिस आती है अब उसे चार-चार लेंग्वेज आती है कुछ ना कुछ तो गडबर जुरूर ह मेरी बात सुन करूं मेरी बात सुन कुछ न कितना खुबशूरत तो आंदरा के हो ना आंधरा का नहीं हूं तो यहां नहीं रह सकता है अरे तु रुक यार इतने दिनों से उनके साथ फाइटिंग में हार कर सर जुकाकर जी रहते हैं हम लोग वो गालियां देते रहते थे और हम लोग चुपचप सुनते रहते थे अरे इतना ही नहीं इस कॉलेज में हम लड़कियों का पैर ही देख सकते थे चेहरा देखनी की इजाज़त ही नहीं थी आप तेरी वज़े से पहली बार हमें सर उठा कर देखने का मौका मिला है कल से दिखाएंगे हम अपना जल्वा खेल शुरू हो गया इसे देख हां ये तो सही है ना ब्रो में अभियाता हुआ है कॉलेज के अंदर पहली बार कॉलर उठाकर जीने का मौका मिला है तेल गुता में में फर्क मत समझना लड़की होनी चाहिए कॉलेज में इतनी सारी लड़किया है फिर तुझे मुझसे क्यों फ्रेंड्शिप करने वह सब तेरे से खुपसुरत है मुझे क्यों चुनेंगी इडियट कहीं का प्रिंस्पल तो नहीं देख रहा है तो होट पेवी एक सो दो भुखार है तो होट नहीं दाओंगी क्या है अब सुझी हम लग शादी कर लेगा ए तु थर्ड यर में है और फोर्थ यर में तो नेक्स यह कर लेते हैं मैं नेक्स यह फोर्थ में आ जाओंगा किस ते चिप का दिया तो जी तालिया बजा रही थी अच्छा गलती से मेरा चाहरा बीच में आगया हाँ इस इस कितना पर्सेंटेज आया पर्सेंटर बटाओ ना बैकलॉट कितना है थिए तुम्हारा चेहरा ही जूट बोल रहा है तो पता है तो पता है बस नड़की का हाई बोलना आता है चलो लोग तो ऐसे खड़े हो गए जैसे बिखारी रजगुला देखकर फॉरण खड़ा हो जाता है बैट जाओ इंजनीरिंग कॉलेज के अनेजुकेटिड फैलोज लास्ट सेमेस्टर की टॉपर है कार्तिका की बारा भी घैंज ठहरो ठहरो क्या बात है बेटी इतने कॉंफिरेंटली खड़ी हो गई तुम चा तुम एल कार्तिका हो बैच्जाओ एम कार्तिका कि मारा भी घैंड अरे सरा सुनो मैंने तो हाथ से बता दिया लेकिन तुम्हारा रिजर्ट बताऊंगा तुम मेरे हाथ पर कम पढ़ेंगे अरे बाप्रे इंग्लिश कमाल यार कितना विट अब देती हो तुम तो और कौन है जो इतना जोर-जोर से हस रहा है जोर से कड़े कड़े हो जागे ट्रांसपोर्ड से आयों क्या नाई सर बस में हो आका फैसे जोख है यह क्लास सालेंट है और तुम जोर-जोर से आरहा हो परेसेंटेज इतनी बनाइ थी 91% सेर 91% हाँ सर इंटर्नल टेस्ट में या सेमेस्टर टेस्ट में ड्रंक और टेस्ट क्या बेकार के जोग पर बार बार हसता जा रहा है मुझ बंद रखना अपना एक बर फिर से सोरी सर देख बेटा मुझे तेरी काबिलेट पे शक हो रहा है मैं तुस्से एक सिंपल सा सवाल पूछूँगा बस उसका जवाब दे देना ठीक है सर C.S.E. का क्या मतलब है उसकी फुल फॉर्म बताओ कंप्यूटर स्कैनर क्या गलत बोल दिया एजूकेशन हाँ एजूकेशन सर वेचारा नाया आया है ना इन लोगों के साथ कैसे मिल जूल कर रहेगा मैं तो यही सोच के परिशान हो रहा हूँ ग्रेट सिंक्रनाइजेशन तुम लोग दूद और पानी के तरह मिल कर रहो उसी में तुम्हें खुशी मिलती है न तौहीं करो सर हमारे क्लास नहीं लोगे दस के आगे एक शूने लगाओगे तो क्या होगा दस अब गधे सौ भी तो होता है सर मैंने हिसाब नहीं किया तो इतने समझदार लोग को मैं कैसे पढ़ा सकता हूं बता अभी कौन बनेगा करोड़ पती खेल रहा होता ना तो फटा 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 जवाब दे रहता मैंने मेरी बेटी के स्कूल का सवाल पूछा तू इसका भी बात करनी है हम डें हाट इसलिए कहते हैं सही इंसान का हाथ पकड़ के चलना चाहिए झाल झाल माँ क्या रे कैसा है बेटा जखम पे मरहम लगा रहा है ना इस बार चोट शरीर पर नहीं दिल पर लगी है माँ क्या हुआ बेटा यहां पर एक लड़की को देखा मा तेरी तरह ही महालक्षमी देवी का रूप है लेकिन अंदर से वह पूरी फुलन देवी है माँ उस लड़ भगमा ने उसे कॉक्टेल बनाया है मा सुनते हो हमारे बेटे को कोई लड़की पसंद आगी है आधते बिलकुल बुरी है लेकिन तारीफ करने की कोशच कर रहा है इसके दिमाग को पूरी तरह डाइवर्ट करने के लिए हमारे डाकू को वालमिकी में तबदील करने का यही दिल पर तीर मार दिया पापा ऐसे वाइलन्स वाले शब्दों को छोड़कर प्यारी प्यारी बाते कर वेटा क्लास में तू मुझे क्यों देखने लगारे तुम्हारी तरफ क्यों देख रहे है यह अने सिखने के लिए। अभे कुल उतर देखो तेलगु है य है इसलिए तेलगु देख रहा है तें ब्लेजा एक हुआ क्या है कि अज़ा देखो तो वह तिल्गु किताब पढ़ रहा है मैं मैं पढ़ तो मैं तो मैं तो अज़ा हो गया कि इसकी आलदे कैसी हो गए हर बात पर शक करता है पीने का अलागी मज़ा है तो उसने देख तेल को में लिखा है इसे देल्गु नहीं आती है इसलिए लिख करके काट रहा है वह पक्का वह तमिल वाला ही है चेर्स चेर्स सुना है शेहर की लड़कियां सर्फ यहां तक कपड़े पहनती है हां यार यहां की लड़किया भी अपडेट का हुई है हम यहां तक कपड़े पहने ना तो भी लड अखेली हो हां इसको भी लिख सकते हैं इसको भी तो लिख सकते हैं इस बार किसने लिखा है कोई हरी है सोचा था मुझे तो लगाए था कि इसके पास से लेटर जरूर आएगा पर दो दिन लेट हो गया चल पर हाई तुम बहुत क्यूट हो बहुत स्मार्ट हो बहुत इंटेलिजेंट हो बहुत डेरिंग बास ऐसा तुम मुझे कहोगी रहने देते हैं यह लेटर नहीं पड़ते हैं तुम लोगों को मैं कितना टॉचर करूँगी हां जाने देना बहुत इंट्रेस्टिंग लग रहा है तुम समझदार हो तुम्हें देखकर दस लड़के गिर जाएंगे अगर किसी ने कहा तो विश्वास मत करना क्योंकि फूल एप्रिल फर्स अगर साफ साफ कहूं तो तुम्हारे माक्स की तरह तुम्हारी खुबसूरती भी है सब कुछ है तो प्यार करें तो उसे स्वार्ट कहते हैं इसलिए मैंने तुम्हें सेलेक्ट किया है तुम्हारे जवाब का वेट करूँगा कि तुम भी मुझसे प्यार करती हो तुम्हार तुम्हारा आशिक तुम्हारा आशिक तुम्हारा आशिक तुम्हारा आशिक तुम्हारा आशिक तुम्हारा आशिक इसे तो सबग सिखाना ही होगा एए रुक ना वो लोग भूखे शेर की तरह सौ लोग है और हम नाजुक सिर्फ पांच लड़किया है क्यों से पंगा ले रही है तू चलना है आसे चलना ए चलना ए चल दी आओ ए यहां सीसी टीवी कैमरा लगा है सीसी टीवी होने से कुछ नहीं होता प्रिंसिपल के कमरे में फ्यूज होना चाहिए यह कब निकाला यह बताना ज़रूरी नहीं चलो कि इतने दिनों के बात हुई है लोग किसमत से धन दौलत लेकर आते हैं और यह क्या अंडर वै लेकर आया है हुआ है यह क्या है इसलिए इनके माबाप ने यह यहां भेज दिया है जिससे चिपाना चाहिए था उसे मूँ पर डालकर सो रहा है यह बवकूफ इसका रोम नमर क्या है यह उच्छे राची सुबह तो आई थी रात को किसी और को बेजना प्यार ब्यार करेंगे यह क्या क्या रहा है मैं सुबह ही आई थी और अब दूसरी को बेचने के लिए क्या रहा है इसकी नजर में मैं कोई ब्रोकर हूँ क्या इसको तो मैं अभी सबक सिखाती हूँ मैंने सुचा रिस्पॉंस आईगा लेकिन तुम ही आगी एक फिसकर तुम्हें क्या है हाइट वेट क्या हूँ और मेरे बारे में हां मैं स्पैक्स पहनती हूँ मेरा रंग गदे जैसा है मैं खुबसूरत नहीं हूँ मेरी हर चीज से तुम्हें प्रॉब्लम है तुम जानत क्या है पता है मैं दालू पीती हूँ और पीके मारती भी हूँ इतनी सी थी ना तब भी कोई बाल बांका नहीं कर पाया अब बड़ी होगे ना तो वालन्स वारे छोड़ दिया अलेक्टर को कवर करने की कोशिश कर रही है लेकिन तुम मेरी ओरिजनालिटी को बाहर मत निक जालो समझे बता मैं कितनी बर तरे सपने में आई हूँ चल बता मुझे अरे तुम आई ती और मेरी लूंगी लेकर चले गई अगले बाहर अगर तुमने मेरी तारीफ की ना तो जान से मार दूंगी चलो रेखा साक्षात सरस्तोती देवी आ रही है साथ में लक्षमी आती तो कितना अच्छा होता अब तक आई क्यों नहीं हाँ सर एक्स्क्यूज मी आप कल दिखाई नहीं दी पती की साथ पिक्चर देखने गई थी तुम नहीं क्या कर रहे हो तुम्हारी नकल कर गे पूरे युनियो सिटी में टॉपर बन जाओंगा ना बक्वास मत करो हाँ जाके अपनी सीट पर बैठो बना सरसे कंप्लेंड कर अपने पेपर लिखो युनियोसिटी में टॉपर बन जाओ समझी से रुच़ा मैं जा रहा हूं जाओ हुआ है हुआ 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 है हुआ है हुआ है हुआ है अट भापरे टेक्स्बुक को पूरे दुपट्य में जरोक्स मारती है मेहनत करने की बाद की थी यह मेहनत है तुम्हारी प्लीज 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 मैं तुम्हारे हाट चोड़ती हूँ अगर इस पर पास नहीं हुई न तो पापा बेल्ट से वारेंगे इस पर मुझे पास होना ही है प्लीज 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 प् तो इस तरह ड्रेस पर लिखना बच्पन से आदत है क्या अभी पेपर लिखो बाद मिला कैदी नंबर 147 देखी ना उसके बाद वो नर्सिम्मा रेड़ी की नहीं वाली मुवी आ रही है न सूपर हीरो एड़ टॉप वो भी सूपरेटी होगी क्या मुवी बनाई है एक्तम र अरे इतनी बड़ी स्लिप लेकर आया है चल लेकर आया वहां तक तो ठीक है लिखने के बजा हवा में क्या देख रहा है यह आंसर है सार यह आंसर किस क्वेश्चन में लिखना है पता नहीं चल रहा है सार क्या प्रोब्लम है तुम्हारी थैंक्स फोन उठाया वैसे लगा नहीं था कि तुम अपना नंबर मुझे दोगी दस मिनिट दो की तो हम क्लियरली बात कर लेंगे दस पजे लाइबररी में अरो बापरे दस मिनिट बाकी है अभी तैयार होता हूँ आराम से आराम से सुबा की बात कर रही हूँ आप यह सारे चिट फिर से बनाने पड़ेंगे जो भी बात करनी है बोलो मैं सुनकर चली जाओंगी तुम्हारी पीट को देखके बोलू करती का वो तुम्हें से देखती हो तो मैं डिस्टर्ब हो जाता हूँ थोड़ा पलट जाओ नो प्लीज पहले मेरी lifestyle ऐसी नहीं थी करती का रोज एक fight, रोज एक case मेरे पापा कहते थे मेरे पैर जमीन पर नहीं रुखते थे और तुम्हें देखने के बाद सच में मेरे ये पैर जमीन पर नहीं ये करती का तुम मुझे सच में बहुत पसंदो अगर तुम हाँ कहोगी तो मेरी जिन्देगी बदल जाएगी तुम्हारे लिए मेरे दिल में बहुत सारी फिलिंग्स है कार्थिका चलाई परसो जो एक्जाम दिया था उसका रिजल्ट आ गया है क्लास का टॉपर है कार्थिका कार्थिका तुम नहीं तुम एम कार्थिका हो जो क्लास में फर्स्ट आई है वो एल कार्थिका है मैं हाँ तुभी बेटी खड़ी हो जा गिवर बीग हैंड्स कि कहां चला गया अरे क्या सब्सक्राइब यार मुझे तुक्त समझ मिली यार रहा है कमान लोग अरे अरे अ अ अ मेरे साम नहीं ये आक्टिंग नहीं मिली थी तो दुखी मिल गई हूं तो दुखी बात क्या है तब ना मुझे पड़ा ही आती थी और नहीं तुम्हें लेकिन अब तो सब चेंज हो गया है तुम तक लास्ट आपर बन गई हो तो सुचा मैं ही साइड हट जाओं मतलब पहले जहाँ है मिल मिलते थे वहां मुझे डिस्रब्स करते रहते थे अब शालिल्ली साइलल्ट हो कर मेरे संसेंट्रेशन भीगार कर करके डिस्रब्स कर रहे हो ऐसा क्यों ठीक Daten क्या ठीक है मैं जब बोल रही हूं उसका जवाब दो मुझे डिस्टर्ब क्यों कर रहे हो ठीक है ओओ यह पॉगल हो गया है चलो जाओ एई पापा के साथ फ्रेंडली होना चाहती थी नहीं हो पाई मा के साथ ओपन होना चाहती थी नहीं रह पाई मैं खुद अपने आप में रहना चाहती थी नहीं रह पाई मैं दूसरों की तरह रह रही थी पर तुमने देखा कि वो मैं नहीं हूँ इसलिए डिस्टर्ब हो कि अब यह सब अप मेरे लोगों ने यह नहीं हूं तुम्हारी वजह से आया है और उसके बाद शालेंट होकर जा रहे हो तुम्हें मार्क्स के साथ बाते भी करना आ गया अगर हमारे बीच के डिस्टंस को मिटाना है तो पापा को इंप्रेस करना होगा इंपॉसिबल हां तुम्हारे पापा नहीं मानेंगे यह इंपॉसिबल है कि इंफॉर्मेशन चाहिए मुझे इस्टॉल्मेंट भरना पेटी यह मैं क्या कारती के डिटेल्स चाहिए अभी देता हूं वैसे डिटेल्स लेना इतना इजी नहीं है वह लड़की जो है वह बेटी है केशोंकार की वह तेल्गु वालों में सबसे बड़े हैं भाई डरा र बोल रहा हूं पागल कहीं का भाईया मुझे भूल तो नहीं गए उसकी बेटी के प्यार में पड़ गया अभाईया काट दे दिया तो सुच आइडिया भी दे दो गया लेकिन उसके शेव बलू को कैसे इंप्रेस करूं वह तेरे बारे में सारी इंफॉर्मेशन निकाल रह थैंक्स मैंने कोई आडिया ने दिये भाई पर मुझे तो आ गया ना भाई गाउं का चरित्र हमारा चरित्र होना चाहिए अगर तुम दौनों में दुश्मनी है तो का एक दूसरे को मारोगे पर जिससे दुश्मनी नहीं उस पर हमला क्यों किया क्या बात कर रहे हैं सर पं भाई उस दिन जो बच गया था वो यही है कि सर मैं हैदराबाद से यहां पढ़ने के लिए आया हूं जैसे मैं बस से उत्रा तो वह आपका आदमी है ना वह मुझे बोला कि यहां पर ब्रेकफास्ट बहुत अच्छा मिलता है और इडली सामबर खिलाने के लिए मुझे यह हुए आदमी पर अपनी ताकत दिखा रहे हैं एक बारामने सामने आजाब फिर पता चले हैं इसमें कितनी ताकत है तेखिए सर पंजी कोई कुछ भी बोल दे तो उसके लिए पंचायत यकना बहुत गलत बात है यहां आने से पहले हमने इसकी शकल तक नहीं देख ली थी औ यह फोटो क्या है रहे सेलफी बोला था भाई इसलिए मैंने तुझे सेलफी जीजह है कि सारा क्या जाएओ कोई भी नहीं आया तो क्या उसके साथ तुम ऐसा परताब करोगे या तो तुम पंचायत के सामने माफी मांगो तो एक बात कान खोल के सुन लो तुम्हारे जगे कोई और लीडर होगा माफ किजिए सर पंची है चलो रहे चलो फर्स्ट टाइम बिना कुछ भी खाए हमारा पेट भर गया एक बार जरा हमारे घर आओ खाने पर दावत करेंगे जम करेंगे हालो मिस कार्थिका मिसेस बनने के लिए तयार रहो हां तुम्हारे पापा मुझ पर फुल इंप्रेस हो गए है बोले फ्री होते खाने पर आजाना ऐसा क्या कर हमारे घर पर फंक्शन है तम कर लिए आजाओ क्या बार बिर्यानी खाएगा कहा पर इस बिर्यानी खाने के लिए तेरे ससूर के घर पर क्यों देखेगा तो जान से नहीं आजा पर आपे डर्मत मेरे सथे मुझे पर फुल इंप्रेस होगे हैं और उन्होंने खुद मुझे खाने पर बुल है अच्छा मेरे सासुर जी का घर पता है घर तो कमाल का बनाया है घर पर तो बराबर लेकर आया है तू डर वाली तो कोई बात नहीं है ना अबे तो मुझ पर शक कर रहा है अभी एंकल से शिकायद करता हूं तेरी क्यूट बॉय है रहे तू साइकल चुराने बोले तो बाइक चुरा लेगा अजा है इतना क्या खा रही है वजन कमकर अपना नहीं तो भाट जाएगी क्या कर रही है पूरे घर में पानी कर दिया क्या है यह सब तु बच्चों के साथ बच्ची बन गई यह पकट जाकर वहां बान दे मा जा बहुत वज़ाया यार है प्रफ जाएगी पुझा किया देख रहे हो हां बीट एक थड़ी है और चला जो चुचा लजसु पुन् Hmm लेध। कि यहां पर हो क्या रहाय है अंकल पर अंकल नहीं रहेंगा तो और खुल रहे गाई यह तो तंहीं लोग है ना अरे किसने ने बोला। तो तो पील वाला हूं मैं तो तीला कूं हो ना झे तो नहीं तो ने हमारे साइट की थी मुझे अब क्या कर रहा है मैंने एम कार्थिका को बोला तुम एल कार्थिका हो बैठ जाओ के शोंकार की बेटी वो तेलबू वालों में सबसे बड़े हैं पर उसकी बेटी का नाम भी कार्थिका है फंस गया यार एसके कुछी कार पड़ा भाई वो आगया पिता जी के जनम दिन पे वो बकरे की नहीं इंसान की बली मांग रहे है इसका तो सर काट दूंगा काट डालो हो यार! है! बालो! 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 अए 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 हेलो हाँ बिटा कैसे हो कहा हो लाइफ में फॉर्स टाइम पाप घर की याद आ रही है उसे घर की याद आ रही है बहुत बदल गया है अब तो वह सारे बच्चों और औरतों को अंदर लेके जाओ लुको बेटा हमारा दुश्मन होने के बावजू दिये यहाँ पर क्यों आया है यह जानना बहुत ज़रूरी है आया नहीं अंकल उसे यहाँ पर मैं लेकर के आया हूँ मैं तमिल हूँ अंकल तमिल हूँ मैं मैं तमिल हूँ भाई बेटा तेरे से ज़ादा होश यार हूँ मैं तु मुझे भसाना चाता था ना तुझे मैंने भसा दिया आइम से भाइया तमिल है तो क्या हुआ इसने हमारे घर में करतम रखते ही मुझे ताने दिये थे आग में घी डालने आके इतना क्या खा रही है वजन कम कर अपना नहीं तो फ़ाद रहेगी यह नहीं वो नहीं दोनों को खत्म कर दो ओपर आया तो करण लगेगा हां पानी में डालूं क्या अबे गदो दिखाई नहीं देता तुम लोगों को तीछे अर्जा परना जटका लगेगा है अरे बापरे इमोशनल में इनको ये भी नहीं पता चला कि करण चला गया है अब क्या करूं तुम लोग अपने हथियार नीचे डाल दो हम लोग चले जाएंगे फैक दो रहे हथियार जल्दी फैको दादा की है दादा तो नहीं है न क्या सोच रहा है उनकी जान जान है और हमारी जान जान नहीं डाल दे डाल दे अब जो रठेर जाओं क्या बात कर रहा है तेरे पास हिम्मत नहीं है तो मुझे ते मैं डालता हूं सब को हिला दूंगा बाइक की चावी दे यह ले तो गाड़ी स्टार्ट कर यह अब कहां डालना है डालते रहे मैं तो चला अब बोलो बाइस वाट टू डू एंड वाट नाट टू डू डालू मैं डाल दू इधर डालू इधर डालू जैसे ही टीवी चालो किया बिजली चली गई करेंग मा तू ने क्यों दोका दिया अब तू फिर से आगया अब तू फिर से आगया मैं मर जाओंगा वो लोग मुझे मार डालंगे मैं अपने दादा की इचा कैसे पूरी कुरूंगा उनके सपन सपन नहीं रह जाएंगे अब तेरी वज़े से मुझे जिसको इंप्रेस करना था उससी से पंगा ले लिया मैंने कार्ति का बोले तो कौन से कार्ति का पूछना पैसे लेते से मैं पैसे में इंट्रेस्ट काम में यह गधा कहीं का अरे बाई तुम तेलगु वाले हो ना इसलिए मैने तेलगु वाला समझ के उस्तेल वाले की इचाहाब को देदी थी थी तुझे पैदे से पता था कि यह पूच्छा तो हैतरा बस बोला था और मेरा वह बोलता रहा है तिल्गु वाला है तिल्गु वाला है मैंने नहीं सुझी उसकी बात पांगल हो गया ता मैं आखे बंद करके वेज को नॉन्वेस समझके खा गया अरे जो हो गया सो हो गया सब छोड़ना है उस वारे में क्या सोचा अरे ऐसे कैसे छोड़ दे आजादी 15 अगस माफ करना मैंने तेरी बात नहीं मानी यह हमारा ही बंदा है तुम लोग ने कैसे पता लगाया वो क्या है ना कि विकेंड में भी दारू पी रहा है ना इसलिए यहां क्यों आये हो तुम मैंने देखा यह दिल्गु वाले से बात कर रहा था कौपचे में लेकि इसको अच्छे से ढोला ला वैने बात करा तो दोडाला और रूम में रखेगा तो नहीं पता होगा तो रहेंगे पता होगा तो क्यों रखेगा अरे कैसे भी छुपाकर गुरू मुझे माफ कर दो मैं कभी तल्गु वालों से बात नहीं करूंगा अरे नीचे इसकी सुसु निकल गई है तो इसकी जिंदा मत कर हम इसे देख लेंगे चल बेचारा सुसु उसने नहीं तूने किया है वो मेरे गांव आया पकड़ नहीं पाए मेरे करीब आया समझ नहीं पाए मेरे घर आया कुछ नहीं कर पाए फिर तुम लोगों को पालने का क्या फाइदा अपने गुस्ते को शांत करो आज के बाद वो जो भी करेगा मुझे पता चल जाएगा क्या कल करेंट गया तो पता नहीं चल पाया वो जो करेगा वो पता चलेगा पंचायत रखेंगे तुझी सथ चली जाएगी और अगर ऐसे ही छोड़ दिया तो मन को शांती नहीं मिलेगी आज से पहले कभी ऐसा नहीं हुआ था कुछ तो करना पड़ेगा जाओ तुम लोग कॉलेज का लड़का बोल रहा है तेरी बेटी को नहीं पता है क्या हमारे गाओं में जो कदम रखने के लिए ड़ते हैं वो घर पर आ गया इतनी हिमत किसने दी उसे अचीब से कपड़े बालों को कलर और इंग्लीश में बातें करती है वहापरे क्या ये हमारे घर की बहु बीटियों की लक्षण है और पढ़ाई में कौन सी अच्छी है हमारा मुर्गा जितने अंडे नहीं देता उससे ज्यादा तो तेरी बेटी लेकर आती है घर में अगर इंजिनियर बन भी गई तो उससे क्या होगा मुथू किसी के साथ अगर इंग्लीश पिच्छर देखने चली गई तो देखने वाले तेरे मूपर थू थू करेंगे हाँ कार्थिका कार्थिका पापा जो लड़का कल आया था वो तुम्हारे कॉलिज में पढ़ता है जी पापा क्यों आया था इस पुद्धी नहीं फसाया है बंदर कहीं की जवाब दो आप मुझे पर शक करें हैं पापा अब हमारे घर में फक्षिन है तो लागों लोग आएंगे ना अब वो भी आ गया इसमें मैं क्या कर सकती हूं औरे पापरी इसने तो फिर से ड्रामा शुरू कर दिया अगर ऐसे ठाना तो मैं कॉलिज नहीं जाओंगी ठीक है कॉलिज छ ठीक है माना कि आपका गाव में नाम बड़ा है लेकिन मैं सिसली के आप गर से बोल सको कि मेरी बेटी इंजीर है मैंने कितनी मेहनच से पढ़ाई की थी और फर्स्ट लास पास भी हो गई और आपको पता है पुरी क्लास ने मेरे लिए क्लापिंग भी की थी प्रिंसिपल को मैंने क्या कहा था अगर किसी ने ऐसा बोला तो उसे एक घंटे उठक बैठक करना पड़ेगा शेज ब्रिलेंट स्टुडेंट इस बार की एक्जाम में शेज़े टॉपर यह है मेरी बेटी कल से तु कॉलेज जा बेटा ठीक है किसमत मेरी चल जा यार आजकर बिलकुल मजा नहीं आ रहा पढ़ाई में तो मनी नहीं लग रहा मेरा सच क्या रहा हूं मैं फ्रेंड्शिप तो तुम्हारी है साथ में आते हो साथ में जाते हो भाई तुझे एक कहानी सुनाता हूँ पुझे क्या समझ में आया बताना एक साप ने एक पावर से दोस्ती कर ली दोनों जो है एक साथ रहते थे एक दिन पावर चला गया तो पता चला है कि ये तो सिर्फ साप है अब साप के अंदर जहर नहीं था वो क्या है कि साप के फोन लगाता हूँ जौब नहीं देती मैसेज का रिपलाई भी नहीं क्या हुआ है बोलो ना जवाब दू जब तक बात नहीं करोगी हाथ नहीं छोड़ोंगा हमारा मेल नहीं हो सकता तुम तमिलो यह मुझे बताया अगर जात्मत का टेंशन था तो पहली पूछना चाहिए उस गदे को इंप्रेश किया तुम्हारे बाप को छोड़ कर अब तुम्हारे बाप नहीं सकता तुम्हें जाने बिना मैंने तुम्हें चाहा यही मेरी सबसे बड़ी गल्ती थी वक आउट नहीं होगा भूल जाओ मुझे ओहो मैं तेलगु वाला हूँ यह जानकर चाहत कम हो गई है कि तुम नहीं जानते ही इतना सा नहीं है एक तेलगु घर आ गया था तो तुमने देखा ना क्या हो गया था अब अगर हम दोनों को मिलना है तो पहले हमें दोनों गाओं को मिलाना होगा और यह तो इस जनम में होने से रहा हुआ है है यह सत्या है तो ने तेलगु वाले को रूम में क्यों रखा है मैं यह तुछे जगाने के लिए किया क्यों मेरी जिद्नगी के साथ खेल रहा है तो भाई सुक नहीं है संतोष नहीं है कम से कम सोने तो थे ठीक से लाइफ को नींद लेकर खराब नहीं करना चाहिए मरने के बाद तो वैसे हमेशे के लिए सो जाएंगे लगता है तुछ ही मार डालेगा अच्छा यह बता यह दो गाओं को मिलाने के लिए किया करना पड़ेगा वह वीर और केश किया यार बिल्यानी के दाम पर हमेशें अदाल करने के लिए सोचता है इन्हें पता चलिया कि मैं तब ही दो काट डालेंगे अरे इसलिए तो यह टी-शिट पहना है तुछे बेटा तुम्हारे आने से घर में रोश्णी आ गई आजाओ यह कौन मेरा फ्रेंड एंकल बाए मुझे तो यह उस पार्टी का लगता है टी-शिट नहीं देख रहें किसकी तस्वीर छपी है आँखे चली जाएंगे शक करने से आजाओ आजाओ ऐसा रखता है जैसे मैं अपने आपको देख रहा हूँ अच्छा खाना बिल्कुल गरम है शर्माना मत पेड भर के खाना बेटी कार्टिका अरे बेटा तेरा क्लासमेट आया है आना केशाव अंक्यल अगर आप बुरा नाम आने तो एक बात पूछू आपने अतनी बेटी का नाम कार्टिका क्यों रखा उस वीरा मुथ्थ हुने अपनी बेटी का नाम कार्टिका रखा इसलिए क्या सिर्फ उसी की बेटी सोभाग देवती नहीं इसलिएframes कि इस घर में एक बेटे की जो कमी है जो मेरे दुश्मनों को मार भगाए मैं असा दामाद तुम में देख रहा हूँ क्या तुम मेरी कार्थिका से शादी करो जाए सर मैं विरामुत्व की बेटी से प्यार करता हूँ गाक डालो इसे मैं यहां तुझे अपना दामाद बनाना चाहता हूँ और तुम दुश्मन की बेटी से फ्यार करने की बात कर रहा है आपके बेटी से शादी करके क्या मिलेगा आपके बेटी को पती और आपको दामाद मिलेगा बस अब वही अगर मैं उसकी बेटी से शादी करूँगा करेगा तो, अगर करूँगा तो उस घर का दामाद बनूँगा मतलब, वो क्या तेरे पाउं दोएगा यानि वो हमारे सामने सिर जुकाएगा ये हुई न बात, इसे प्लान कहते हैं ये बता वो लड़की तुससे प्यार करती है क्या जान दे देगी सर, हमारी शादी के लिए आपकी हिल्प चाहिए बेटे, अब तु इस विशे को छोड़ दे तेरी शादी पूरे गाउं वालों को पता चलेगी वीरा मुद्धू तेरे अलावा किसी को दामाद नहीं बना पाएगा तेरी शादी में धूम धाम से करूँगा जबान दे रहा हूँ वो लड़की तेरी ही होगी जा कर on कर दो पता हूँ कोई बताईा क्या हूँ कोई काटने वाला नहीं था औरतों का सहारा लेके घर में कडम रखा ये क्या हो रहा है सर? मैंने क्या बोला था? वीरा मुथ्थू तेरे अलावा किसी को दामाद नहीं बना पाएगा तेरी शादी मैं धूम धाम से करूँगा इतना सब कुछ होने के बाद उस लड़की से शादी कोन करेगा? उसके सामने कोई आप्शन ही नहीं होगा तो ये उसका दामाद है, ये फिक्स हो चुका है लेकिन सर ये सब करना तो गलत है अभी जो मैं कर रहा हूँ, वो सब तुम्हारी भलाई के लिए है अब यहाँ पर सिर्फ ये देखना है, कि सरपन जी क्या बोलते है इन्हें फैसला सुनाना ही पड़ेगा सुनो जो हो गया सु हो गया कहकर बात को खतम करोगे ऐसा नहीं चल सकता क्यों केशव, क्या किया तुमने ये एक लड़की की इज़त को सरे आम उचाल दिया ये बात कैसे भूल गया तू कि एक लड़की की इज़त गंगा की तरह पवित्र होती है अगर उस लड़की की हाय लग गए तो सत्यानाश हो जाएगा जल्दी मुथू से माफी मांग सर्पन जी क्या हुआ, मेरे खिलाफ बात करेगा तू तुझे जिस चाइदाद पे घमन है न उसे खरीद कर मैं तुझे इस गाउं से निकाला दे सकता हूँ या तो माफी मांग या ये गाउं छोड़ कर जा मुझे माफ कर दो मुथू देख बेटा, तुझे गाउं में बाहर से आया है गाउं में लपड़ा क्यों कर रहा है कॉलेज में डिग्री लेने आया है न तो वो ही कामकर जान पर मत खेट आज के बाद गाउं के किसी मसले में टांगड़ाई तो पंचायत बीच में नहीं आएगी सुन रहे मुथू, निप्टा देना सर पंची, अगर बेज़जती हुई तो शम्शान बना दूँगा एक हपते के अंदर अपनी बेटी की शादी तैकर उसकी शादी करवाऊंगा अगर कोई भी बीच में आने की कोशिश करेगा तो पंचायत नहीं पंचनामा होगा आई, चलो बहुटो earth चलो़ तहुभा कि झा दूश बाई रीजिनल फिलिंग्स पर अधारी था ये कॉलेज और तुमने इसका मीनिंग ही बदल दिया इस गाउं के जगणूं का असर मेरे कॉलेज पर ना पढ़ने पाए मैंने हमेशा यही चाहा है और ऐसे में मेरे कॉलेज के स्टुडेंट की वज़े से इस गाउं में जगणा हुआ जो लोग मेरे कॉलेज की तरफ आँख उठा कर देखते नहीं थे वो मेरी तरफ उंगली उठा कर अपनी बेटी को ले कर गए यवार ब्लैक माक इन माइक करियर आपको जो दुनिया नजर आती है वो नहीं है सर आप जैसा सूच रहे हो वैसा यहाँ पर कुछ करेक्ट नहीं है हर कोई यहाँ पर बस नाटक कर रहा है सीसी कैमेरे के सामने अलग और आपके सामने अलग कॉलेज में फ्रेंड्स हैं इसका मतलब यह नहीं है कि सब लोग मिल चुके हैं रीजनल फिलिंग्स उनके खून में है इसलिए तमिल वाले समझ कर तेलगो वाले नफरत करने लगे है और जैसे उनको पता चला की मैं तेलगो आला हूं तो तमिल वाले नफरत करते हैं गाउं में जगडा करने की ज़रूरत नहीं है सर यहीं पर एक दूसरे की जान के दुश्मन है कमीनों ने हमारे साथ दोका किया छोड़ेंगे नहीं उने चलो तेलगुवाले के लिए तेरा क्या ओपिनियन है बहुत अच्छे लोग है उन्होंने ही बाहु बली बनाई थी ना अच्छा तो इसलिए कटपा की दरा पीट पीछे वार किया तुने हां कौन सी पीट की बात कर रहे हो भाई क्या अपसमें लडाई कर रहे हो तुम्हें पीटने के लिए आज हम लोग आए हैं चलो रे आतों आजा आजा रुक क्यों गए मारू न यहां तो कैमरा भी नहीं लगा है ओहो मैं समझ गया तुम लोग यहां इसलिए मार पीट करते हो कि मुझे पता न चलने पाए मेरे सामने बहुत डिसिप्लिंड नजर आते हो तुम लोग कॉलिज की फीस नहीं भर सकते स्कॉलर्शिप देता हूँ मैं एक्जाम फीस नहीं खाने के पैसे नहीं होते तो अपनी सेलरी से कैंटीन का बिल भरता हूँ मैं और इसलिए तुम लोग मेरे सामने डिसिप्लिंड का ढोंग करते हो दोखे बाज हो तुम लोग इस तरह जगणने से क्या फायदा होगा तुम्हें अच्छे मांक्स मिलेंगे अच्छी नोकरी मिलेगी या तुम्हारा फीचर ब्राइट होगा कोई फायदा हो तो मैं तुम्हारे साथ लड़ने के लिए तयार हूँ राज ये भले अलग है लेकिन देश तो एक है ये बॉर्डर को लेकर जगणे क्यों कर रहे हो भूल जाते हो कि हम सभी भारतवासी मैं नेक्स्ट जेनरेशन तयार कर रहा हूँ और इस जेनरेशन में मैं स्टेट की फीलिंग को जड़ से खत्म करना चाहता हूँ लेकिन तुम लोगों ने मेरे विश्वास को तोड़ दिया तुम लोगों को ना सुधार पाना मेरी अपनी गलती है इसलिए मैं इस कॉलेज से अपने आपको रस्टिकेट कर रहा हूँ गुड़ बाई अपको नहीं बोलना चाहिए सर मुझे बोलना चाहिए दरसल पैसो के लिए मैं बहुत नीचे गिर गया था इनके भी इस दूरी नहीं पैदा करना चाहता था सर मैंने जो गलती की है उसके लिए आप कॉलेज छोड़ कर चले जाएंगे तो कॉलेज की नीव हील जाएगी सर ये पाप मुझ पर मत चड़ाए सर हमसे बहुत सारी गलतिया हुई है सर आज हमें बहुत अफसोस हो रहा है हम सच में शर्मिंदा हैं सर आप जैसा चाहते हैं वैसा स्टुएंट बन कर दिखाएंगे सर हमें एक मौका दीजिए सर सर हमारा यकीन कीजिए अब हम आपस में नहीं लड़ेंगे अपसे हम दोस्त की तरह रहेंगे सर आप सॉरी भाई बले अंजाने में तुमसे घलती हुई लेकिन अच्छा ही हुआ यही बलाव मैं पूरे गाउं में चाहता हूं और इस कोशिश में जब भी तुम्हें मेरी जरुवत पड़े तो तुम मेरे पास आ सकते हो सर वीरा मुथ्थु जी का घर यह अच्छा पापा आफ्टर ड्राइवर जहां हम बोलेंगे वहां वह गाड़ी रोकेगा उसके बोलेंगे उत्रेंगे शो सम एटिट्यूड अरे बेटा जाने दिना आड़ी देरी हो रही है मामी पेटा बिल्कुल सही कहा रहा है अक्रबकड खेलना पड़ेगा बाद में खेल लेंगे जब मैंने कहा कि अभी मतलब किया भी कार को चलाते रहो जब बेटा बोलेगा तभी रोकना अलगी डड़ी काड़ी यही पर रोको पापा यह वीरा मुत्तु का घर है ना एक बार देखा था बेटा क्या याददाश था देरी यह सब आपकी देन है मम्मी काफी तो बड़ी अच्छी बनाई है भाई साब मेरे बेटे का नाइजीरिया में नर्सरी का बिजनिस है हाँ है कि खेती करते हैं क्या अब यह क्या खेती की बाते लगा रखें लड़की को दिखाई है ना जल्दी पान की खुश्बूलू पज्जे को छोड़ लड़की आई है यह लड़की तो एकदम मोम की गुड़िया है कुछ भी मत बोला करो मेरे सामने आपकी नहीं मेरी फिलिंग्स इंपॉर्टेंट है इनके साथ टू मिनेट्स प्राइवेट बात करना चाहता हूं विदाउट य कि यह सब कॉमन बात है ना हम सब लोग इने छोड़कर बाहर चलते हैं न है कि हलो पूरे गाउं में पूस्टर का क्या लफड़ा है कि क्या आप ने किसी से लफ़ किया है कि आप मुझसे क्या सकती है यू के ट्रस्ट मी एक दोस्त समझ कर बोल दीजी प्लीज हां मैं एक ल बात ही तो कर लोंगी पड़्डल में वही रहेगा अब क्या बोलू मैं नौ जस्ट लव जस्ट्रू लव हैट्स ओफ इफ डोंट माइंड क्या मैं उससे बात कर सकता हूं प्लीज ओके डायल कीजे ना हलो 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 ब्रो जस्ट मिनट हां जो बात आपने मुझसे कही एक बार फिर से दोराएंगी प्लीज तुमसे शादी हो गई तो भी दिल में वही रहेगा कार्थिका है थेंक्यू सो मज़ ब्रो मैं सोच रहा था कि लाइफ में रिवेंज लेना खत्म हो चुका है लेकिन तुम्हारी वज़े से फिर से चांस मिल गया रिवेंज मतलब मैंने एक लड़की से डीपली प्यार किया था ठीक शादी के टाइम उसका लवर उसे शादी के मंदप से उठा कर ले गया तब ही मैंने डिसाइड कर लिया था मेरी लवर ने किसी और से शादी की है तो मैं भी किसी दिन किसी और की लवर से शादी करूंगा अबे तु पागल हो गया क्या किसी और कर इवेंच मुझ पर क्यों देख हाथ की पाँचों उंगलिया बराबर नहीं होती है ये मामला भी ऐसा ही है एई क्रो ब्रदर एक हफ़ते के अंदर मैं इस लड़की से शादी करूँगा शादी रोकने के लिए जो तू कर सकता है वो तू कर ले प्यार में धोखा मिलने में जो फीलिंग मुझे हो रही है वो ही फीलिंग तुझे भी होनी चाहिए तेरी केरेक्टर को जाननी के लिए तेरे दोस्त का पता लगाना होगा और तेरी capacity जानने के लिए तुरे दुश्मन का, ये एक तमिल फिल्म का डायलाग है जो तुझे मैं आज हिंदी में सुना रहा हूं, पूरे दिल से, आज से तु मेरा जानी दुश्मन है, पापा, यो लड़की मुझे पागलों की तरह पसंद आ गई है, इंगेजमेंट नही डारेक्ट शादी कर लेते हैं, एक हफ्ते में शादी कैसे हैं, और शादी भी एक मेंटल के साथ, आप सिर्फ हाँ बोलो उसे उठा कर ले आते हैं, ये तु बेवकुफ है क्या, प्यार करने वाली लड़की कोई उठा के लाता है क्या, मेरे भाई तु तो केशाव को प्रोब्लम क्या है, भाई तो गाउं में था ना, एक सप्ता नहीं था, सैसुराल गया था, कली तो आया हूँ, मैं जो से प्यार करता हूं, वो वीरा मुत्तु जी की बेटी है, वीरा मुत्तु जी की बेटी, लेकिन तुने तो केशो का डिटेल भागा था ना, मिस अन्रस् तु तमीर वाला है ना, क्या बात कर रहा है यार, मैं बचपन से मेगा स्टार का फैन हूं, उनकी स्टाइल में मैं डैंस भी करता हूं, अब चुप बैटना, मुझे तो वही लड़की चाहिए, लड़की तभी मिल सकती है, जब ये दोनों गाउं एक हो जाएंगे, और एक बहुत खुशी की बात है, एक समाने में हम लोग बिलकुल भाई की तरह रहते थे, एक दूसरे के घर आते जाते रहते थे, लेकिन अब एक दूसरे को काटते फिर रहे, असल में ये गाउं अलग हुआ क्यों, ये बात सन 1973 की है, जब मदरास और तेलगू को अलग अलग रा मदरास से आंदरा अलग हो रहा है, इसलिए राज्य सरहत का निर्वान हुआ है, इस प्रकार, जो सरहत है वो तिरूपुरम के बीच में से निकलेगी, आप सब लोग आकर अपनी सिगनेचर कर दीजिए, फिर इस गाउं को दो हिस्सों में अलग-अलग बांट दिया पुपती मुदकी जाए़! राम आतुर केशव की जै राम आतुर केशव की जै बाई-बाई की तरह मिल जुल कर रहने वालों को अलग करने वाला तू कौन है सहाब यह केंदर सरकार का आदेश है बद कर यहां की हम सरकार है हमारा राज्य है हम हमेशा साथ रहेंगे और साथ मरेंगे तू ने क्या सोचा तू हमें अलग करदेगा तेरी सबाधी तो हम लोग बनाएंगे हमारे बीच में लकीर कोई नहीं खीन सकता हाँ सही कहा हम लोग साथ जियेंगे और साथ मरेंगे साथ जियेंगे साथ मरेंगे साथ जियेंगे साथ मरेंगे साथ मरेंगे साथ मरेंगे साथ मरेंगे सोचा था कि हम ऐसे ही मिल जुल कर रहेंगे लेकिन इस तरह सिक निचर करके हम लोग फिर अलग हो गए ये क्या पहले तो मिल जूल कर रहेंगे बोला और अगले दिन ही साइन करके सीधे-सीधे अलग हो गए अच्छा इस बीच क्या हुआ था कि अच्छा इनको लगता है सर्दी हो गए कंबल देनर भाई कंबल की जरूत है जादा जी को दोरे पड़े हैं अरे अर्याराम से समल के कौन बोल रहा है अरे मैं पर हां बोलो अरे तुम किसे फोन पर बात कर रही है दौनी समय होने वहा है अब लेचार था अरे अच्छा अ अ हम अ उन्हें होश आ गया है अच्छा अधर जी उस दिन उस दिन बोलकर आप बहुश हो गया है क्या हुआ तो उस दिन भी मुझे फीट्स आया थार में गिर गया था उसके बाद क्या हुआ मुझे कुछ पता नहीं अरे तो इनको उसी समय निकल लेना चाहिए था ना अबे चल चल यहां से असल में गाओं के जगड़ी की वज़े पता लगा नहीं होगी आप लोग यहां पर कैसे तुम्हारे पापा को फोन आया था हेलो मैं आपकी बहु का होने वाला पती बोल रहा हूँ रॉंग नंबर ब्लडी फूल कभी दस भिखारी को एक साथ खाना खिलाया तुमने जो फोन फट से कट कर रहे हो प्रिये क्या तुम्हारी प्रॉब्लम क्या है यार प्रॉब्लम मेरी नहीं आपके बेटे की है वो इससे प्यार करता है मैं उससे शादी करने वाला हूँ ये जानकर उसे बहुत बैड फील हो रहा है कल से सैड फील भी होगा और परसो मैड फील होगा तुम डैड हो इसलिए उससे समहाल लो उसने आपको फोन क्यों किया था अब यह हमें क्या पता तुम्हारा फोन स्विच्ड ओफ आ रहा था तुमने फिर से क्या आफ़ाद खड़ी कर दी यह जानने के लिए हम आ गए एक मिनिट हो इसलिए प्रापा को फोन क्यों किया था सिंपल दोस्त तुने मेरा फोन कट किया बेरे दिल को बुरा लगा इस इलिटर डैड को फोन किया मेरे पापा का नंबर तुझे कहां से मिला अर तेरा पापा कहीं का राश्पती है क्या फागलो जैसी बात करता है रिवेंज के दवर मुझे छोड़ कर गई है मेरे लिए एक एक दिर काटना बहुत मुश्किल हो गया है नोट बंदी में प्लैक मनी पकड़े जाने पर जितना दुख होता है न उतना है दुख तुझे भी होना चाहिए टाइम नहीं है को ब्रदर शादी के कार्ड ओर दे चुका हूं मै कुछ तो फाइट करो को ब्रदर इस गिदिंग टू यूनो लेजी देखते हैं किसमें कितना है दम काउंड डॉन बिगिन सांबर या दंबियानी शंकर या राजा मॉली हुआ कि हुआ क्या था सुन बेटा हमें ना ये गाउं चाहिए और ना ही वो लड़की हमारे साथ चलना बेटा ये बात आपको कहनी चाहिए खुशी से रहने वाले लड़के को यहां भेज़ दिया अगर कुछ हो जाता तो मा क्या मैं कभी भी किसी लड़की के पीछे भागा क्या कभी किसी से बात की लेकिन उसे देखने के बाद मेरा मन सीधे उस पर आ गया अक्सर मैं जगड़ा जगड़ा करता था लेकिन अब मैं जगड़ों से बहुत दूर रहना चाता हूं मा तो सुचिए मुझे लड़की कितनी पसंद है आप चाहते हो ना कि में में जिंदगी में हमेशाँ खुश रहू कि मैं खुश तभी रह सकता हूं जब वह मेरी लाइफ में होगी यह सब क्या है बेटा कां corrid when i अब इसे जगड़ा करने के लिए मना किया था तब यह माना था क्या अब इसे प्यार करने से मना करेंगे तब मान पाएगा मेरी बात तो सुनिए इसे कुछ भी नहीं होगा जाओ बेटा तुम अपना काम करो हम उस लड़की को हैदराबाद लेकर जाएंगे थैंक्स पिता जी यह अची है ना सही का यह अची है अरे सुन तुने कुछ खाया या नहीं खाया कुछ दर पहले ही के रहा खाया था ठी खा क्खाके मोटी हुई जा रही है डूप कड़ कहीं की बात क्या है बता थो उसे मिलना चाहती हूं यार बहार नहीं जाने दे रहे हैं कैसे मिलेगी अंकल ऑंकल लें नमस्ते नमस्तिमें ज़िए प्रींट सेकेंड कर आपको देने आया हूं तो जल्दी लगाकर दे दौना समधी जी कूं मिलगी हली यह एक मिनिट पूरे चेहरे पर हल दिया जूला यहां पर बांती है आप शादी में जरूर आईएगा मतलब यह कहना चारा है कि आपकी बेटी और मेरा बेटा जॉइंट ली कार्ट डिस्टिबूट करेंगे क्यों है वैसे आप लोग कहां जा रहे हैं अकडबकड मतलब तुम इनकी बेटी को लेके जा रहे तो बताना तो जरूरी है ना अच्छा उसके कॉलेज में कॉलेज में नहीं भेजोगे वो सर में दर्द है ना ओ बर्गत के साइस की सहली भी है कदा कहीं कब अब फ्रेम में आ गई हो तो साथ ही चलो आओ जो सला देनी थी वो दे दी है ना यही कि इसके साथ शाड़ी कैसे करोगी एक बार तो सोच लो लाइफ में कंप्रोमाइज ने करना चाहिए ऐसी बखवासी सला देने के लिए तुम जैसी यह बेस्ट बनी होती है मैंने कोई सला नहीं दी इसे पता है तू खाने के अलावा और कोई सला दे ही नहीं सकती मुझे पता चल गया लड़की बहुत खुबसरत है ना जी बगल में एक बफैलो भी तो है हेलो ब्रो तेरी लवर मेरी वाइफ बनने वाली इस बास से मुझे बहुत खुशी हो रही है इसलिए फर्स कार्ट देने में तुझे ही आया हूँ यह हलो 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 यह फायर प्रूफ है जय लेगा भी नहीं फेकेंगे तो गिरी जाएगा ना गुच्सा गुच्सा खुद को मार ब्रो खुद को मार ब्रो ऐसे एमोशनल एक्सप्रेशन जाता हूँ तेरे चेहरे पर मैं कुछ करेगा तो मज़ा आएगा ना लेकिन ऐसे डाइम तुझा करेगा एक यहां पर डाइलोग होना चाहिए कि यह लड़की मेरी बहु बनेगी समझ गए ना बेटा तुझे मेरे सर की कसम है फिल्मों में तुमसे दो मिनिट करनी है अधिक यह ना चाहिए जा जो कुछ बोलना आज ही बोल देंसा ना समझा नेक्स टाइम ऐसा मौक के साथ ही जाएगी इतना confidence है बेटे पर विश्वास हो तो इंसान कुछ भी कर सकता है पक्का भरोसा है कोई डाउड तो नहीं है कोई शक है आपको विश्वास है न इस पानी को इस बॉटल में डाल कर दिखाई है इसलिए मेरे सामने ये फालतू डालोग मत मारा करो अंकल किसी अनबढ़ गवार के सामने मारना मेरे सामने नहीं क्यों इस बत्तमीज के मूल लग रहे हैं आप भी लिप लॉक कर लेते हैं गोड टाइम घ्रेम या अटी छलूगी मेरे तुमारे पगर में नहीं जी जकती और अपने पापा को छोड़ कर भी नहीं जा सकती अरे बापरे कले ये मिल रहा और शादी मेरी होगी इस लड़की से तो इसको बहुत बुरा लगेगा कितना मज़ाएगा है ना अंकल मौके पर चौका मारूंगा मैं तो गलती से इंसानों में पैदा हो गया है रहे अंकल मुझे बस तुम चाहिए सर एक घंटे के लिए आपकी कार चाहिए है रखा किस दे दो अरे मैंने किस देने के लिए कहा था किस नहीं ओ सॉरी सर देख रहा हूं जब से यह आया है तुम बहुत बदल गई हो नो डाउट अरे उतरो उतरो जल्दी उतरो पता नहीं क्या का करना पड़ेगा बाबुराव सेर ये बुड़े लोग यहां क्यों आए है सर देखने से नहीं लगता कि आए है या उठा के लाए गए है क्या कह रहे हो चारिये चार जी आज कल पूढ़ी और तो को भी उठा कर ले चलाओ अरे उठा हुआ है साथ को ले चलाओ पाया मो की चक्कन में कमिल मत पड़ना देडा तू भी अपने गाहों से गाया अरे बंदर कहीं के मैं पापड को देखने आई थी कि कहीं का उए ना ले जाए और तू वहां से मुझे उठाकर ले करा गया अगर ये बात मेरे बेटे को पता चल गई न तो वो तुम सब लोगों का गला काट कर रगतेगा हाँ दादा जी नाना जी मुझे माफ करना कोई दूसरा रास्ता नहीं था मेरे पास एक जमाने में जब सब लोग एक साथ रहते थे आज इतने अलग की हो गए बताईए ये पूछने वाला तू कौन होता है उठा के लाया है तो कुछ भी पूछेगा हम बताएंगे क्या एक बार जहां थूख दिया ना उसकी बात जुबान पे नहीं ला सकता इससे पहले की कुछ हो हम लोगों को शराफत से जाने दो ये क्या बोल रहे हो वो क्या कह रहे है और तुम क्या कह रहे हो मूचें सिर्फ तुमारे पास ही है हमारे पास नहीं तुझे तो वह वहीं काट देता अपनी बेहन की शकल देखकर छोड़ दिया ए तुम चुप रहो, ज्यादा बखवास मत करो, हमने जो भी किया है सोच समझ कर किया है, हमसे अपनी तुलना मत करो अरे ओ स्वामी, साथ में हमने जन्म नहीं लिया तो क्या, साथ में हम पले बढ़े तो है ना मेरे भाई इतने साल हो गए हमें अलग हुए, एक साड़ी भी भेजी तुमने उसे कभी, और याद है जब वो पेट से थी, एक हल्दी की गाट भी नहीं भेजी तुमने, और तुम्हें अपने बहन और जीजा याद हैं, जब वो मर रही थी बेचारी, तो भाईया भाईया कहकर आखरी वक्त में तुम्हाराई नाम ले रही थी वो, कहां से आया ये पता नहीं, दो गाउं को मिलाना चाहता है, जो पता है बता दो, लेकिन यहां भी लड़ाई कर रहा हूँ, देखो बेटा, मैं बताता हूँ सब कुछ, ये जो बात है वो सन 1978 की है, दादा जी, उतना टाइम न समझ गा ना, साथ जीएंगे, साथ मरेंगे, साथ जीएंगे, साथ मरेंगे, साथ मरेंगे, साथ मरेंगे, साथ मरेंगे, उतनी सरकार के आदमियों को वापस भेज देने के बाद, सब लोग खुशी में दावत कर रहे थे, सब लोग मिलके आपस में खाओ, हम साथ जीएंग अंदर तो दोनों गए थे गले में हाट ढालकर पर बाहर आये तो दोनों खूर दें लगते इनको वालों के विश्वास मत करना काट डालो सबको अरे सुनो सुनो तुम लोग कवीन के साथ मत रहना काट डालो सबको अब तक जो लोग भाईयों की तरह रहते आ रहे थे वो अब दुश्मन बन गए थे दोनों के बीच में एक धिवार खड़ी हो गई थी दरार पड़ गया उन रिष्टों में तब भी एक दुसरे को मारा अभी मार रहे उस रूम में हुआ क्या था दादा जी उस दिन उन दुनों के बीच उस रूम में क्या हुआ था कोई भी नहीं है जो इस बात को बता सकता हो चलो रहे अरे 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 सार इन लोगों को छोड़ कर तुम कहा जा रहे अरे आप भी इंको छोड़ दो रेखा किस किस मागा तो किस दे रही हो हलो करतिका गाओं के जगड़े की बज़े ही पता नहीं चल पा रही है और तुमारे घरवालों को समझाने का वकत नहीं है तुम चली आओ मेरे पास हरी तुम्हें मेरी सिच्वेशन समझ में नहीं आ रही है मैंटमारे साथ चलिगाई तो सब लोग मेरे पापा को टार्म रहेंगे मेरे फैमिली तो जीते जी मर ही जाएगी ऐसा कुछ नहीं होगा तुम सिर्फ हां बोलो मैं अभी की आकर तुम्हें ले जाँगा तुम्हें जो बोल रहे हूं उसमझ में नहीं आ रहा है तक थेरे से लड़कें करा रही है लगता है वो तुसे प्यार नहीं करती है समझ गया तू सुन रहा है एक है अकेले पी क्या कोई ना रोको मुझे पीना है दे हो अजो मेरे संग होना ना दे मेरी संसों में वो बस दीती दे अब रो ना दो ना मातम करना बेफिजूल है जिसको देवी थी ये जा मैंने मर मर के जिसको चाहा मैंने वो सब कुछ ना था मेरे नसीब में उसके लिए ही तो हमने धोड़ा दाना रबला लगता है ये तो हनी इश्क है बड़ा पनी अब तो समझा है ये ही सब कुछ खो कर जाना है ये ये बड़ा है पनी बड़ा है पनी चाहरे मर के चाहरे मिट के दिवाने हो गय थे हम तो जिसके दिल से हम यार करते थे प्यार पागल कर डाला था हम को जिसने तेरी बुक मैं हूं किया था वादा अब यालो मैं तो मींद से जाता बिछडे दोनों क्यों आए समझना क्यों मुझ से किया था इश्क में तूने ये बादा लगता है ये तो हनी इश्क है बड़ा पनी आप तो समझा है ये ही सब कुछ खो कर जाना है ये ही बड़ा है ये तो हनी इश्क है बड़ा पनी आप तो समझा है ये ही सब कुछ खो कर जाना है ये ही बड़ा है पनी इश्क है पनी ये तो हनी इश्क है पनी अरे बेटा इस गाओं के बारे में बेटा एई बेटा करेंक करें ने लिए पहरोल क्यों रहा है चल्म बेटा मारो पाप को मारो क्यों सथो तो यह है वंसी नहीं हा रही है पाप कि कि दुझे अज तक कभी हारते हुए नहीं देखा है वेटा कि आज भी तूनहीं हारेगा इस गाओं के जगड़े के बारे में जानने के लिए मैंने रिवेन्यू रिकॉर्ड की छान्मिन की ये देख ये इंफॉर्मेशन मिलिए मुझे सन 1978 में दोनों जमिंदारों की जमीन का एक बड़ा हिस्सा एक ही आदमी के नाम से ट्रांसफर हुआ है देखना हुआ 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 वह जो गाहें ना को तेलगु वाला लड़का है ना वह तरफ भूच गज़ गया है और हम सब बहुत मारा है लटका घुस्टे में आखे कहिं इस पंजी को मार ना दे आप जल्दी से आचालिए भाई वो कॉलेज वाला लड़का है ना वो गुस्ते में सर्पन जी के रूम में चला गया है पता नहीं क्या करेगा मुझे तो बहुत इंटर देग रहा है भाई अब बूड़े ना टाइम है ना पेशन्स है मैं जो पूछना उसका सही सही जवाब देना गलत जवाब देगा तेरा सर फोड़ दूगा और वो भी अभी के अभी यहां के जमीदारों के आधी जायदा तेरे नाम पे क्यों है बोल जो गले में हाथ डालकर अंदर गए थे वो खून से लत्मत भार कैसे आ गए बोल असल में रूम में क्या हुआ था बता बताता है यह तेरा सर फोड़ दूँ मैं बतातों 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 यह सब कैसे हुआ बताता है यह तेरा सर फोड़ दूँ मैं बतातों मैं उस दिन आओ दोस्त आजाओ आज बहुत ही खुशी का दिन है यह मेरी तरफ से तुम्हें जो भी चीजें पसंद हैं वो सब यहां पर मौजूद हैं डायना अरे मेरे दोस्त दिल हो तो तेरे जैसा मेरे दिल के अंदर जो रूप बसा था उस डायना को लेके तुम बिटें से आया डायना तेरी नहीं डायना मेरी है दोस्त वाटर यू टोकिंग वो मेरी गल्फ्रेंड है अरे अंग्रीज लूग बटवारा करके चले गए लेकिन इसे मुझे देखे गए यह कैसी बाते कर रहा है तुम्हें यह पांच साल से छे मैने मेरे पास रहती है और छे मैने लंडन बोल रही है ना वह पहाड उपर मेरा बंगला आरे पागल हो गया क्या लंडन तो इसी बंगले का नाम है हो हमारे साथ चोली चुकत और यह मैं दोका है इसमें कोई धोका नहीं है जिसे जो समझना नहीं समझे वो मेरी है और मेरी ही रहेगी ब्लेक अंड वाइट, गॉंभिनेशन इदम पराबर है वो मेरी है और मुझे ही चाहिए मुझे चाहिए मुझे चाहिए तुम यहा क्या कर रहे हो गोरी को मुझे प्यार से बुला रही है यहां नहीं होता है अगर यह गलत है तो तुम लोग यहां क्या कर रहे हो यहां क्या कर रहे हो यह बात करने का टाइम नहीं है आय वांट यू कम्प्लीट यह मेरी है मेरी है मेरी है मेरी है तायाना पाँ रही तायाना मतलब आउरत के लिए एक दूसरे को मारा आरे आउरतों के लिए कितने युद्धोए है उसमें से ये भी एक है ये बात आपको कैसे पता चली वहाँ एक फ्रेम में पहले एक बच्चा था वह बच्चा मैं ही हूँ लेकिन वो तो एक अंग्रेज है ना अरे गाओं की धूपी ऐसी है तुझे क्या पता मैच हो गया बस अच्छा तुम जमीदार कैसे बन गए अरे उनके पास बहुत सारे जाइदा थी ना तो मेरी मम्मी ने एक से अचरे से 500 यडियं और मेरे नाम कर दी टोटल जमीन हो गई एकजार अचर प्रोफाइल निकालो है dauern तो मेला कब बहाचस शुरो शुरो तो मेला कब बहाचस शुल बहाचस शुल तुम्हारे दादाओंने पर्सनल जगड़े को तेल गो और तमिल जगड़े में बदल दिया अगर ये गाहँवालों को पता चला तो पूरा गाहँव एक तरफ और तुम दोनों का परिवार एक तरफ हो जाएगा अब कोई आप्शन नहीं है तुम दोनों एक हो जाओ और आप मुझे अपना दमाद मना दो केशा जो चलेगे उनके लिए जखरने से क्या फायदा या तो माफी मांग या ये गाहँ छोड़ कर जा अरे मुथू तुझे इससे अच्छा दमाद और कहीं नहीं मिल सकता मुथू तुमारे जगे कोई और लीडर होगा हमें पता है हमें टा करना है धोके बास तुझे छोड़ूंगा नहीं जहां हमारे दादाओं ने जान ली थी हम वही पर जबान दे रहें आज के बाद हमारे बीच कोई जगड़ा नहीं होगा और इस गवाह के तौर पे मैं अपनी बेटी की शादी इस तेलगुवाले से करवा रहा हूँ सथ जीयेंगे सात परेंगे है हूं mid इंदोब्र धर्श्राह सबस्तिना पुशाव श्यूवेदा। सबस्तिना अक्षय ओर सब्कुर्ण विहाँ और दातू हैं दिखा मेरे डिया ने कैसे काम किया मैं इस जगड़ा करने के लिए जगड़ा करने वाले गाउं में बेजा था लेकिन इसने दो दुश्मन गाउं को मिलाकर एक कर दिया क्या समझती हो हम हमारी जायदाद पर कबजा करके तो हम पर राज कर रहा था शादी हो जाने तो फिर बताता हूं देखो हम लोग एक दुसरे का राज अगर हम में से किसी का वी राज खुला तो गाउंवाले उसे दक्के मार के निकाल देंगे इस उम्र में शोभा नहीं देगा सो जो चल रहा है उससे कंटिन्यू रहने दू अच्छा सुनों वो रिवेंज बैन की क्या कंडिशन है कि नापिंग के बाद तो दादी पूरी तरह बदल गई है कि उसकी फिक्र मत करो मैं देख लूंगी कमाल हो गया यार पापा पापा बहुत मुश्किर हो रही है मुहुरत बदलना ही पड़ेगा इसकी कोई जिरोत नहीं लड़की वालोंने दूला ही बदल दी अरे क्या बखवास कर रहे है पापा लड़के को मोशन होगा तो मुरत को बदलेंगे ना की दूले को बदलेंगे समझे ना अब खेल नहीं पड़ेगा आप खेलते हैं तो चलो चलो आजा आजाओ झाल चलो आजाओ